Eyeway Yeh Hai Roshni Ka Karawan.
इस कार्यक्रम के प्रस्तुतकर्ता हैं स्कोप फाउंडेशन और राजीव गांधी फाउंडेशन।
Eyeway Yeh Hai Roshni रोशनी रोशनी का कारवां।
रोशनी जो करती है अंधेरे को दूर।
रोशनी जो लाती है दिल में नूर।
रोशनी जो दिखाती है रास्ता।
Eyeway Yeh Hai Roshni Ka Karawan.
हाय इंटरव्यू के लिए तैयार?
चिल मैन हो जाऊँगा एक झटके में पार। देखा है मैंने टीवी पर एक बिस्किट का ad. Eat one in your दिमाग works like mad. Cat mat या सैट मेरे आंसर्स कर देंगे सबको flat.
Please go in.
Inverse pyramid के बारे में अपना व्यू बताओ।
पहले मैं एक बिस्कुट खाऊं।
क्या है हमारी ग्रोइंग इकोनॉमी का राज?
एक और बिस्कुट खाऊं तो आएगा याद।
नेक्स्ट.
क्यों? बिस्किट हो गया फेल? नेवर माइंड ले ड्रिंक स्प्राइट।
क्या इससे बन जाएगी बात?
बड़ी बड़ी प्रोमिसेस हैं बेकार। <laughs> स्प्राइट करे नो चमत्कार। बस प्यास बुझाए यार।
Sprite is the registered trademark of the Coca-Cola Company. Contains added flavor, contains no fruit.
हम्म क्या एहसास है ये? ऐसा लगता है कि तमाम तर अपना ये तमाम खुशियाँ और तमाम हौसले हमारे साथ हैं।
क्यों ना हो महसूस कि हमारे रोशनी के इस कारवां में आप सब सुनने वालों का साथ है, प्यार है। ये ऐसा कारवां है जहाँ हर कदम पे मंजिल है, राह में धूल और खार नहीं, बस प्यार ही प्यार है।
अरे शायर नाकाम, ये तो बता दो कि तुम कौन हो और मैं कौन हूँ।
अरे सलीमा, हम इतनी बार बता चुके हैं कि लोगों को एकदम बिल्कुल कंठस्थ याद हो गया होगा कि आप सलीमा हैं और मैं अरशद हूँ और हम सब Eyeway Yeh Hai Roshni के कारवां में हैं।
तो लो सुनो, एक नई मंजिल सर करने की कहानी।
हम्म।
A new talk and touch system has been developed for blind students to learn maps, charts and diagrams. इस सिस्टम का नाम है T3, जिसका साइज़ लैपटॉप के बराबर है। ये टच सेंसिटिव है, इसे कंप्यूटर के साथ जोड़ा जाता है और इस सब्जेक्ट से रिलेटेड सीडी डाली जाती है, उसी सब्जेक्ट की जानकारी हासिल होती है।
सीडी डालने के बाद डिवाइस पर आइकॉन्स उभरते हैं और इन सिंबल्स या आइकॉन्स को प्रेस करने के बाद एक आवाज जो है उसे डिस्क्राइब करती है कि प्रेस करने वाला इस वक्त क्या महसूस कर रहा है। छात्रों का कहना है कि भाई अब पढ़ने के लिए उन्हें किसी और के सहायता की जरूरत नहीं है।
तो it has been developed by College for the Blind in England and New York based graphics firm.
इस अद्भुत, अनोखे और अविश्वसनीय यंत्र के बाद बात करें एक ऐसे व्यक्तित्व की जिसने जो प्रण किया उसे पूरा किया। आज जॉर्ज अब्राहम के साथ बात कर रहे हैं philosopher, writer and a social scientist doctor Ved Prakash Verma.
नमस्कार वेद प्रकाश वर्मा जी, आपका स्वागत है हमारे कार्यक्रम में। आपका जन्म हुआ था 1934 में, तो हम जानना चाहेंगे कि पार्टीशन के दौरान आपके अनुभव कैसे रहे?
मैं उस वक्त करीब बारह तेरह वर्ष का था। भारत सरकार ने एक सुविधा दी थी कि आप हवाई जहाज़ से कराची से दिल्ली जा सकते हैं, क्योंकि मेरे पिताजी वहाँ पर रेलवे में स्टेशन मास्टर थे। तो हम लोग हवाई जहाज़ से दिल्ली यहाँ पर आए थे, सिर्फ एक बक्सा और एक बिस्तर लेकर, हमारे, मेरे दो भाई माँ और पिताजी। और हमारा जो हवाई जहाज़ था, मालवाहक हवाई जहाज़ था, तो हम लोगों को बैठने के लिए जो जगह मिली वो कोई सीट वगैरह नहीं थी, वो फर्श पर बैठना होता था। और आवाज़ उसकी इतनी ज़्यादा थी कि हम बहुत समय तक कुछ सुन भी नहीं पाए। एक बात आपको और बता दूँ, वो ये कि जब हम लोग हवाई जहाज़ पर चढ़ रहे थे तो हमारे पिताजी से अधिकारियों ने फ़ोटो वोटो लेकर ये कह दिया था कि अगर आप सब लोग सब लोग मारे गए तो हम जिम्मेदार नहीं होंगे। तो इस तरह से हम लोग वहाँ दिल्ली पहुँचे और पिताजी को फिर जब एक पोस्टिंग हुई झांसी डिवीज़न में, तब हमारी ये समस्या ख़त्म हुई।
वर्मा जी, आपने पढ़ाई किया है पीएचडी लेवल तक फिलॉसफी में, और वो भी उस ज़माने में जब ये टेक्नोलॉजी वगैरह नहीं था। तो हमारे सुनने वाले जानना चाहेंगे कि ये आपने पढ़ाई दृष्टिहीन होने के बावजूद आपने मैनेज कैसे किया?
मेरी जो रुचि थी पढ़ने में वो बचपन से थी और हमारे एक अध्यापक थे, उनका नाम है श्री सोमनाथ कपूर जी। उन्होंने मुझे न सिर्फ हिंदी और अंग्रेज़ी पढ़ाई, बल्कि मेरे मन में ये बात बिठा दी कि मैं कॉलेज या यूनिवर्सिटी में लेक्चरर या टीचर बन सकता हूँ। और वहाँ से मैं लक्ष्य लेकर आया था और मैंने वो स्कूल उन्नीस सौ तिरपन में छोड़ दिया था और फिर सारी शिक्षा खुद घर में रहकर मैंने पाई, मैट्रिक से लेकर एमए तक। और आगरा विश्वविद्यालय में मैंने एमए में टॉप किया था। उन दिनों काफ़ी नेशनल न्यूज़ बनी थी। तो फिर बाद में मैंने कॉलेज में काम किया, सेंट जॉन्स कॉलेज है आगरा में, और फिर आगरा कॉलेज में काम किया, लेकिन वो सारी टेम्परेरी जॉब्स थी। बाद में मैंने यहाँ पर रिसर्च की। मैं पहला दृष्टिहीन विद्यार्थी था जिसको उन्नीस सौ तिरसठ में यूजीसी जूनियर रिसर्च फेलोशिप दी गई थी और उन दिनों ये बहुत प्रेस्टिजियस, बहुत गौरवान्वित फेलोशिप ये छात्रवृत्ति मानी जाती थी दिल्ली विश्वविद्यालय से उन्नीस सौ अड़सठ में। तो उसके बाद भी मुझे काफ़ी देर इंतज़ार करना पड़ा और उन्नीस सौ अड़सठ सितंबर में जाकर मुझे नौकरी मिली और मैं दर्शन विभाग में यहाँ पर आ गया था। और इस तरह से मेरी रिसर्च जब पूरी हुई, वो सारी बहुत ज़्यादा संघर्ष करके पूरी हुई। हमें किसी तरह का कोई कंसेशन, फैसिलिटी या किसी तरह की कोई चीज़ नहीं मिलती थी तब। और मैंने स्लेट पर वो पीएचडी पूरी की अपनी।
तो 1999 में आप रिटायर हुए दिल्ली यूनिवर्सिटी से as head of the department philosophy और उसके बाद आप बने एमरिटस फेलो। हमारे सुनने वाले जानना चाहेंगे कि ये एमरिटस फेलो होता क्या है?
जब मैं सेवानिवृत्त हुआ, तब मुझे बताया गया कि ये एक एमेरिटस फेलोशिप है जो यूजीसी देता है, लेकिन ये उन लोगों को देता है जिन लोगों ने बहुत गहराई से पहले अनुसंधान कार्य किया हो। तब मैंने फॉर्म भरा और मैंने देखा कि फॉर्म में एक कॉलम था जिसमें ये लिखा था कि आप अपनी दो सबसे अच्छी पब्लिकेशंस या किताबें वो भेजिए। तो मैंने उनको दो किताबें भेज दी और तब मुझे ये फेलोशिप मिली जुलाई 2001 में। और ये मैं आपको बहुत खुशी से ये बता रहा हूँ कि ये हमारे दर्शन शास्त्र विभाग में जो 1922 में बना था, ये मुझे पहली फेलोशिप उस विभाग में मिली थी और मैं पहला दृष्टिहीन व्यक्ति था जिसको यूजीसी ने ये फेलोशिप दी थी। और इससे पहले मैं यूजीसी रिसर्च साइंटिस्ट भी रह चुका था पाँच साल तक।
आपने 11 किताबें लिखी हैं और इनमें से 9 किताबें हिंदी में हैं। हिंदी में लिखने की कोई खास वजह?
मैंने जब हिंदी में पढ़ना शुरू किया आगरा विश्वविद्यालय में तो मैंने देखा कि जो हिंदी में किताब मुझे दर्शन शास्त्र पर दी गई थी, उसमें कुछ समझ में नहीं आया। मैंने इंग्लिश में पढ़ा और मुझे बिल्कुल ठीक समझ में आया। इससे मुझे बड़ा दुख हुआ। मैंने सोचा कि अगर हिंदी वालों की ये हालत है तो फिर क्या होगा। तो हालाँकि उस वक्त मैं कुछ नहीं कर सकता था, लेकिन बाद में चौदह साल बाद मैंने ये मिशन बनाया कि मैं अब ऐसी किताबें दूँगा जो कि हिंदी में बिल्कुल नहीं है, और मैंने वही किया। उस मिशन में मैं आज भी लगा हुआ हूँ। आज भी मेरी किताब अरस्तु पर छप रही है जो हिंदी में है। और जो कुछ मैंने विवाह के बाद किया है जॉर्ज साहब, मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि उसका बहुत बड़ा श्रेय मेरी पत्नी कृष्णा को है, क्योंकि उन्होंने मेरे लिए लगभग तीस साल से भी ज़्यादा ये पढ़ाई की है, जो बहुत कठिन काम था। और जब मैंने विवाह किया था तब मैं टीचिंग असिस्टेंट था, लेकिन उन्होंने मुझे प्रोफेसर और हेड बनने के बाद ही अपनी आराम कुछ करने की सोची। तो आज जब वो मेरे जीवन में नहीं है, मैं उनको बड़ी श्रद्धा से और प्रेम से याद करता हूँ।
तो चलते चलते वर्मा जी एक आखिरी सवाल। आपने एक पूरा जीवन बिताया है, आपका परिवार है, आपके पोते हैं, बेटे हैं जो दुबई में काम कर रहे हैं। तो ये आप बताइए कि आज की जो युवा पीढ़ी है उनसे आप क्या कहना चाहेंगे?
मैं ये मानता हूँ कि सफलता के लिए कुछ चीज़ों का होना बहुत ज़रूरी है, और वो हैं अच्छा चरित्र, आपका जो एक लक्ष्य हो, उस लक्ष्य को प्राप्त करने में के लिए आपके अंदर आत्मविश्वास हो और फिर उसके लिए आप पूरी मेहनत, पूरी साधना करें, परिवार का आपको सहयोग मिले और सबसे अंतिम बात जो कि अक्सर कई बार मिल भी जाती है, कई बार नहीं भी मिलती, परिस्थितियाँ आपके अनुकूल हों। लेकिन कभी कभी मुझे ये जानकर दुख होता है कि हम लोग जो हमारे छोटे भाई बहन हैं, वो कंसेशन, रिजर्वेशन, फैसिलिटीज़, इन सब चीज़ों के लिए बहुत ज़्यादा उत्सुक रहते हैं। लेकिन ये सब चीज़ें आपको मदद कर सकती हैं, लेकिन वास्तव में आपकी सफलता जो होगी वो आपके अपने परिश्रम से और आपकी अपनी साधना से ही हो सकती है।
और डॉक्टर वर्मा की बातचीत के बाद अब चलते हैं जाने माने क्रिकेट कमेंटेटर हर्षा भोगले के पास, जो बता रहे हैं केन्या के मशहूर ब्लाइंड एथलीट हेनरी वॉन योइके के बारे में।
हेनरी वान्योइके मज़बूत इरादों वाले एक ऐसे इंसान जिन्होंने अपनी काबिलियत के बल पर असंभव को संभव कर दिखाया। 10 मई 1974 को जन्मे हेनरी ने 12 वर्ष की आयु में ही एथलीट के तौर पर प्रशिक्षण लेना आरंभ कर दिया था। पर उन्नीस में हुए एक हादसे के कारण उनकी आँखों की रोशनी छिन गई। इसके बावजूद उन्होंने हिम्मत नहीं हारी और एक जर्मन काउंसलर की सलाह पर उन्होंने दौड़ने के लिए एक गाइड रख लिया। 1999 में उन्होंने अपने स्कूल की ओर से दौड़कर एक एथलीट के तौर पे अपने करियर की शुरुआत की। इसके बाद उन्होंने कई मैराथन्स और अंतर्राष्ट्रीय चैंपियनशिप्स में भाग लिया। सन 2000 में आयोजित हुए सिडनी पैरालंपिक्स में हेनरी ने 5000 मीटर की दौड़ में अपना पहला स्वर्ण पदक जीता, जिसके बाद से कामयाबियों का सिलसिला शुरू हो गया। उन्होंने कई वर्ल्ड चैंपियनशिप्स में भाग लिया, जहाँ उन्होंने पुराने वर्ल्ड रिकॉर्ड तोड़े और नए रिकॉर्ड कायम किए। साथ ही ढेरों स्वर्ण पदक भी जीते। हेनरी एक सम्मानित फिलैंथ्रोपिस्ट भी हैं। उनके द्वारा स्थापित की गई संस्था अफ्रीका और अन्य विकसित देशों में असमर्थता के प्रति जागरूकता फैलाती है।
बहुत बहुत शुक्रिया हर्षा। सलीमा, एक बात से आप इत्तेफाक रखेंगी कि इग्नोरेंस से बढ़कर कोई समस्या है ही नहीं।
हाँ, ऐसा ही है। लो विजन की समस्या वाले लोगों के साथ लोगों को आमतौर पर यह गलतफहमी हो जाती है कि अगर डॉक्टर उनकी आँखों का इलाज नहीं कर पाते तो वो ये मान लेते हैं कि उनकी ज़िंदगी को आसान या बेहतर बनाने का कोई और तरीका है ही नहीं।
जबकि सच्चाई ये है कि कई रिहैबिलिटेशन सेंटर्स हैं जो कई ऐसे डिवाइसेस या रास्ते बताते हैं जिनसे मुश्किलें आसान हो जाती हैं। तो आइए आज सुनते हैं सचू रामलिंगम जिसे, जो कि दिल्ली के एक लीडिंग आई हॉस्पिटल में विजन रिहैबिलिटेशन सेंटर की हेड हैं, और उनसे बात कर रही हैं मोनिका शर्मा।
सच्चू जी, सबसे पहले हम ये जानना चाहेंगे कि अल्प दृष्टि है क्या और ये अंधत्व से किस प्रकार अलग है?
लो विजन व्यक्ति और अल्पदृष्टि व्यक्ति वो लोग होते हैं जो टोटली ब्लाइंड भी नहीं होते हैं या उनके पास बिल्कुल नॉर्मल नज़र भी नहीं होते हैं। बीच में होते हैं और इनको डेली एक्टिविटीज़ जो कहते हैं वो करने में कुछ प्रॉब्लम्स हो सकते हैं। तो ये बहुत वैरायटी ऑफ़ प्रॉब्लम होता है। हम उन लोगों को लो विजन मानते हैं जो उनकी दूर की नज़र जब नापते हैं तो वो नज़र।